प्रकृति के इस मनोरम दृश्य को देखकर जी चाहता है आज एक पुराना गीत गुनगुनाऊं। ये किस कवि की कल्पना, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार है, ये कौन चित्रकार है। तो इस खूबसूरत दृश्य का चित्रकार कोई और नहीं, स्वयं ईश्वर हैं। ईश्वर ने इस सृष्टि को रंग बिरंगे फूल, पेड़, पौधे, फल इत्यादि से सजाया। इसमें विविध जीव जंतुओं की रचना की, पहाड़, नदियां, झरने, बादल इत्यादि खूबसूरत तत्वों से इसे सजाया और फिर मनुष्य की रचना की, जिसे बुद्धि देकर ईश्वर ने यह समस्त संसार उपहार के रूप में सौंप दिया। किंतु अफसोस, मनुष्य ने क्या किया? मनुष्य ने अपने लालच के चलते पहाड़ों को तोड़ा, नदियों के रुख मोड़े, नदियों को गंदा कर दिया और जीव जंतुओं को मारा और प्रकृति और पर्यावरण के पूरे संतुलन को बिगाड़ कर रख दिया। यह बड़ी ही चिंता की बात है कि मनुष्य उसी डाल को काट रहा है जिस पर वह बैठा हुआ है। प्राकृतिक संतुलन के बिगड़ने की चिंता पर विचार करते हुए आज हम पाठ पढ़ेंगे अब कहाँ दूसरों के दुख में दुखी होने वाले, जिसकी रचना की है निदा फ़ाज़ली जी ने। तो आइए पढ़ते हैं पाठ कक्षा दसवीं स्पर्श पुस्तक से, अब कहाँ दूसरों के दुख में दुखी होने वाले। आइए तो ले लेते हैं निदा फ़ाज़ली जी का एक संक्षिप्त परिचय। 12 अक्टूबर 1938 में दिल्ली में जन्मे निदा फ़ाज़ली का बचपन ग्वालियर में बीता। निदा फ़ाज़ली उर्दू के जाने माने कवि हैं। अपनी गद्य रचनाओं में शेरो शायरी पिरोकर अपनी रचनाओं को गहराई में अर्थ देने में ये माहिर है। आम बोलचाल की भाषा में सरल तथा सरस अभिव्यक्ति इनकी भाषा शैली की विशेषता है। इनकी शायरी की पुस्तक खोया हुआ सा कुछ को सन 1999 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। हमारे पूर्वजों ने वसुधैव कुटुंबकम की कल्पना की थी, अर्थात ये पूरी सृष्टि एक परिवार की तरह है जिसमें जीव जंतु, मनुष्य, पेड़ पौधे इत्यादि सभी की अपनी एक भूमिका है। पुरानी पुस्तकों में हम पढ़ते हैं कि जब तक घर की स्त्री पेड़ पौधों को पानी नहीं देती थी तब तक वे खुद भी कुछ नहीं खाती पीती थी। तो इस तरह जीव जंतुओं का ध्यान रखने वाले पुराने लोगों को याद करते हुए लेखक निदा फ़ाज़ली ने इस गद्य की रचना की है, जिसका शीर्षक है अब कहाँ दूसरों के दुख में दुखी होने वाले। अर्थात अब वे मनुष्य नहीं रहे जिन्हें अपने आसपास के जीव जंतुओं से प्रेम है, उनके दुख दर्द के वे चितेरे हैं। बाइबल के सोलोमन, जिन्हें कुरान में सुलेमान कहा गया है, ईसा से 1025 वर्ष पूर्व एक बादशाह थे। कहा गया है वह केवल मानव जाति के ही नहीं, सारे छोटे बड़े पशु पक्षी के हाकिम थे।
वह इन सब की भाषा जानते थे। एक दफ़ा सुलेमान अपने लश्कर के साथ एक रास्ते से गुजर रहे थे। रास्ते में कुछ चींटियों ने घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनी तो डर के मारे वे एक दूसरे से कहने लगी, आप जल्दी से अपने अपने बिलों में चलो, फौज आ रही है। सुलेमान उनकी बातें सुनकर थोड़ी दूरी पर ही रुक गए और चींटियों से बोले, घबराओ नहीं, सुलेमान को खुदा ने सबका रखवाला बनाया है। मैं किसी के लिए मुसीबत नहीं हूँ, सबके लिए मोहब्बत हूँ। चींटियों ने उनके लिए ईश्वर से दुआ की और सुलेमान अपनी मंजिल की ओर आगे बढ़ गए। तो इस तरह इस कहानी से, बाइबल की इस कहानी से हमें पता चलता है कि सुलेमान जैसे जो पुराने समय के लोग थे, वे चींटियों की भी जान बचाने की चिंता करते थे। ऐसी ही एक घटना का जिक्र सिंधी भाषा के महाकवि शेख अयाज ने अपनी आत्मकथा में किया है। उन्होंने लिखा है, एक दिन उनके पिता कुएं से नहा कर लौटे। माँ ने भोजन परोसा। उन्होंने जैसे ही रोटी का कौर तोड़ा, उनकी नज़र अपनी बाजू पर पड़ी। वहां एक काला चियोटा रेंग रहा था। वह भोजन छोड़कर उठ खड़े हुए। माँ ने पूछा, क्या बात है, भोजन अच्छा नहीं लगा? शेख अयाज के पिता बोले, नहीं, यह बात नहीं है। मैंने एक घर वाले को बेघर कर दिया है, उसे उसके घर कुएं पर छोड़ने जा रहा हूँ। लेखक इसके माध्यम से यह बताना चाहते हैं कि चाहे बाइबल हो, चाहे कुरान हो, चाहे किसी भी धर्म का ग्रंथ हो, सभी धर्म ग्रंथों में जीव जंतुओं की परवाह करने वाले लोगों का जिक्र मिलता है। बाइबल और दूसरे पावन ग्रंथों में नूह नामक एक पैगंबर का जिक्र मिलता है। उनका असली नाम लश्कर था, लेकिन अरब में उनको नूह के लक़ब से याद किया जाता है। वह इसलिए कि आप सारी उम्र रोते रहें। इस पर एक प्रश्न बनता है, बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है कि नूह आजीवन क्यों रोते रहे, उनका नाम नूह क्यों था? उनका असली नाम लश्कर था, लेकिन अरब ने उनको नूह के लक़ब से याद किया। वह इसलिए कि आप सारी उम्र रोते रहे। इसका कारण एक जख्मी कुत्ता था। नूह के सामने से एक बार एक घायल कुत्ता गुजरा। नूह ने उसे दुत्कारते हुए कहा, दूर हो जा गंदे कुत्ते। इस्लाम में कुत्तों को गंदा समझा जाता है। कुत्ते ने उनकी दुत्कार सुनकर जवाब दिया, न मैं अपनी मर्जी से कुत्ता हूँ, न तुम अपनी पसंद से इंसान हो। बनाने वाला सबका तो वही एक ईश्वर है। तो इस तरह कुत्ते ने उन्हें इस बात का एहसास करा दिया, हम अपनी मर्जी से जीवन धारण नहीं कर सकते। इसी भावना की अभिव्यक्ति के लिए लेखक ने यहाँ पर चंद पंक्तियाँ लिखी है। बहुत ही खूबसूरत पंक्तियाँ हैं। मिट्टी से मिट्टी मिले, खो के सभी निशान, किसमें कितना कौन है, कैसे हो पहचान। अर्थात जब मनुष्य मर जाता है तो मिट्टी में ही मिल जाता है। उसी तरह एक जीव जंतु जानवर भी मर जाता है तो मिट्टी में ही मिल जाता है। जब सालों बाद उस मिट्टी को देखा जाएगा तो पहचानना मुश्किल है उसमें मरा हुआ कोई जानवर दबाया गया था या कि कोई मनुष्य। नूह ने जब यह बात सुनी तो वे बहुत दुखी हुए और मुद्दत तक रोते रहे। इस बात के अफसोस में कि ना मैं अपनी मर्जी से इंसान बना, ना ये बेचारा अपनी मर्जी से जख्मी कुत्ता बना है, तो क्यों मैंने घृणा से उसका दिल दुखाया। इस बात का एहसास हुआ उन्हें और वे आजीवन रोते रहे। महाभारत में युधिष्ठिर का जो अंत समय तक साथ निभाता नजर आता है, वह भी प्रतीकात्मक रूप में एक कुत्ता ही था। सब साथ छोड़ते गए तो केवल वही उनके एकांत को शांत कर रहा था। तो इस तरह लेखक यहाँ पर हर धार्मिक ग्रंथ से उदाहरण लेकर मनुष्य और प्रकृति के संबंध तथा पशु पक्षियों के साथ मनुष्य के संबंध का जिक्र कर रहे हैं। दुनिया कैसे वजूद में आई, पहले क्या थी, किस बिंदु से इसकी शुरुआत हुई, इन प्रश्नों के उत्तर विज्ञान अपनी तरह से देता है, धार्मिक ग्रंथ अपनी अपनी तरह से। संसार की रचना भले ही कैसे भी हुई हो, लेकिन धरती किसी एक की नहीं है। पंछी, मानव, पशु, नदी, पर्वत, समंदर आदि की इसमें बराबर की हिस्सेदारी है। यह बात और है कि इस हिस्सेदारी में मानव जाति ने अपनी बुद्धि से बड़ी बड़ी दीवारें खड़ी कर दी हैं। पहले पूरा संसार एक परिवार के समान माना जाता था, अब टुकड़ों में बंटकर एक दूसरे से दूर हो चुका है। पहले बड़े बड़े दालानों, आंगनों में सब मिलजुल कर रहते थे, अब छोटे छोटे डिब्बे जैसे घरों में जीवन सिमटने लगा है। मनुष्य पहले संयुक्त परिवार में रहता था, बड़ा सारा परिवार होता था, किंतु अब सब छोटे छोटे कमरों के मकानों में अलग अलग रहना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ भी नहीं रहना चाहते। बढ़ती हुई आबादियों ने समंदर को पीछे सरकाना शुरू कर दिया, पेड़ों को रास्तों से हटाना शुरू कर दिया, फैलते हुए प्रदूषण ने पंछियों को बस्तियों से भगाना शुरू कर दिया, बारूदों की विनाश लीलाओं ने वातावरण को सताना शुरू कर दिया। इस तरह मनुष्य ने प्रकृति के हर तत्व में दखल अंदाजी की। बारूद अर्थात बम, गोले इत्यादि से पर्यावरण दूषित होता है। आबादी इतनी तेज गति से बढ़ रही है जिसकी वजह से प्रकृति को नुकसान हो रहा है। इसका यह परिणाम हो रहा है कि अब गर्मी में ज़्यादा गर्मी, बेवक्त की बरसातें, जलजले, सैलाब, तूफान और नित नए रोग मानव और प्रकृति के इसी असंतुलन के परिणाम है। हर साल एक नया रोग आ जाता है, आप सभी को पता है। पहले डेंगू का नाम किसी ने नहीं सुना था, फिर चिकनगुनिया का नाम किसी ने नहीं सुना था, अब कोरोना एक नई बीमारी। इस तरह रोज़ नई बीमारियों का कारण है प्राकृतिक असंतुलन। प्रकृति को बहुत बुरी तरह से मनुष्य जाति ने नष्ट किया है। नेचर के गुस्से का एक नमूना कुछ साल पहले बम्बई में देखने को मिला था और यह नमूना इतना डरावना था कि बम्बई निवासी डरकर अपने अपने पूजा स्थल में अपने अपने खुदाओं से प्रार्थना करने लगे थे।
कई सालों से बिल्डर बड़े बड़े समंदर को पीछे धकेल रहे थे और उसकी ज़मीन हथिया रहे थे। बेचारा समंदर लगातार सिमटता जा रहा था। यहाँ पर समुद्र का मानवीकरण किया है लेखक ने। समुद्र पीछे सरकता जा रहा था, अर्थात समुद्र के किनारे पर बिल्डर मिट्टी और मलबा डालकर उसकी ज़मीन को ज़मीन को लैंड में कन्वर्ट कर रहे थे मकान बनाने के लिए। वहाँ समुद्र के किनारे पर बने हुए मकान करोड़ों अरबों रुपए में बिकते हैं। बेचारा समंदर लगातार सिमटता जा रहा था। पहले उसने अपनी फैली हुई टांगें समेटी, थोड़ा सिमट कर बैठ गया, फिर जगह कम पड़ी तो उकड़ू बैठ गया, फिर खड़ा हो गया। जब खड़े रहने की भी जगह कम पड़ी तो उसे गुस्सा आ गया। जो जितना बड़ा होता है उसे उतना ही कम गुस्सा आता है, किंतु आता है तो रोकना मुश्किल हो जाता है। और यही हुआ। उसने एक रात अपनी लहरों पर दौड़ते हुए तीन जहाज़ों को उठाकर बच्चों की गेंद की तरह तीन दिशाओं में फेंक दिया। एक वर्ली के समंदर के किनारे पर आकर गिरा, दूसरा बांद्रा के कार्टर रोड के सामने औंधे मुंह गिरा और तीसरा गेटवे ऑफ इंडिया पर टूट फूट कर सैलानियों का नज़ारा बना। बावजूद कोशिश फिर वे पहले की तरह चलने फिरने के काबिल न हो सके। तो यहाँ पर जहाज़ों का भी मानवीकरण है, समुद्र का मानवीकरण है कि समुद्र को गुस्सा आया तो उसने एक दिन उसकी लहरों पर दौड़ते हुए तीन जहाज़ों को उठाकर फेंक दिया। आप समझ सकते हो जहाज़ कितने बड़े होते हैं जिसमें डेढ़ सौ से पाँच सौ लोग सफ़र कर सकते हैं। जहाज़ बहुत बड़े बड़े ये जहाज़ थे जिन्हें उठाकर समुद्र ने फेंक दिया, अर्थात सुनामी आया था उस साल। उस साल की बात यहाँ पर लेखक ने की है। लेखक अपने बचपन की यादें ताज़ा करते हुए कहते हैं, मेरी माँ कहती थी, सूरज ढले आंगन से पेड़ों के पत्ते मत तोड़ा करो, पेड़ रोएंगे। दिया बत्ती के वक्त फूलों को मत तोड़ो, फूल बद्दुआ देते हैं। दरिया पर जाओ तो उसे सलाम किया करो, वह खुश होता है। कबूतरों को मत सताया करो, वे हज़रत मोहम्मद के अजीज़ हैं। उन्होंने उन्हें अपनी मज़ार के नीले गुंबद पर घोंसले बनाने की इजाज़त दे रखी है। मुर्गे को परेशान नहीं किया करो, वह मुल्ला जी से पहले मोहल्ले में अजान देकर सबको सवेरे जगाता है। तो इस तरह अपने बचपन की कुछ बातें यहाँ पर लेखक याद कर रहे हैं और कहते हैं, मेरी माँ हमें यह छोटी छोटी बातें सिखाया करती थी और प्रकृति के प्रति संवेदनशील बनाती थी। सबकी पूजा एक सी, अलग अलग है रीत, मस्जिद जाए मौलवी कोयल गाए गीत। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि हर कोई ईश्वर की ही पूजा कर रहा है अपने अपने तरीके से। कोयल गीत गाकर ईश्वर की पूजा करती है तो मनुष्य जो अच्छे काम करता है वह ईश्वर की ही पूजा करता है। एक और अपने जीवन के वाक्य को याद करते हुए लेखक यहाँ पर दो लोगों के बीच में तुलना कर रहे हैं, अपनी माँ जो कि ग्वालियर में थी और अपनी पत्नी जो कि मुंबई में उनके साथ रहती हैं, उनके दोनों के विचारों में, उनकी बातों में कितना परिवर्तन है, समय के साथ उनके जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन आ चुका है, इसी की चर्चा आगे वे करते हुए कहते हैं कि ग्वालियर में हमारा एक मकान था। उस मकान के दालान में दो रोशनदान थे। उसमें कबूतर के एक जोड़े ने घोंसला बना लिया था। एक बार बिल्ली ने उचक कर दो में से एक अंडा तोड़ दिया। मेरी माँ ने देखा तो उसे बड़ा दुख हुआ। उसने स्टूल पर चढ़कर दूसरे अंडे को बचाने की कोशिश की, लेकिन इस कोशिश में दूसरा अंडा भी उसी के हाथ से नीचे गिरकर टूट गया। कबूतर परेशानी में इधर उधर फड़फड़ा रहे थे। उनकी आंखों में दुख देखकर मेरी माँ की आंखों में आंसू आ गए। इस गुनाह को खुदा से मुआफ कराने के लिए उसने पूरे दिन का रोज़ा रखा। सिर्फ रोती रही और बार बार नमाज पढ़ पढ़कर खुदा से इस गलती को माफ़ कराने की दुआ मांगती रही। तो इस तरह अपने माँ से जुड़े एक प्रसंग को यहाँ पर लेखक ने याद किया है। अगला प्रसंग उनकी पत्नी के साथ है उनका। ग्वालियर से बम्बई की दूरी ने संसार को काफ़ी कुछ बदल दिया है। वर्सोवा में जहाँ आज मेरा घर है, पहले यहाँ दूर तक जंगल था, पेड़ थे, परिंदे थे और दूसरे जानवर थे। अब यहाँ समंदर के किनारे लंबी चौड़ी बस्ती बन गई है। इस बस्ती ने न जाने कितने परिंदे चरुंदों का घर उनसे छीन लिया है। इनमें से कुछ शहर छोड़कर चले गए हैं, जो नहीं जा सके हैं उन्होंने यहाँ वहाँ डेरा डाल लिया है। इनमें से दो कबूतरों ने मेरे फ्लैट के एक मचान में घोंसला बना लिया है। बच्चे अभी छोटे हैं, उनके खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी अभी बड़े कबूतरों की है। वे दिन में कई कई बार आते जाते हैं और क्यों ना आए जाएं, आखिर उनका भी तो घर है। लेकिन उनके आने जाने से हमें परेशानी भी होती है। वे कभी किसी चीज़ को गिराकर तोड़ देते हैं तो कभी मेरी लाइब्रेरी में घुसकर कबीर या मिर्ज़ा गालिब को सताने लगते हैं। तो लाइब्रेरी में कबीर या मिर्ज़ा गालिब को सताने का अर्थ है उनसे संबंधित जो पुस्तकें हैं उसे वे उस पर वे आकर बैठ जाते हैं और गंदगी मचाते हैं। इस रोज़ रोज़ की परेशानी से तंग आकर मेरी पत्नी ने उस जगह जहां उनका आशियाना था एक जाली लगा दी है। उनके बच्चों को दूसरी जगह कर दिया है। उनके आने की खिड़की को भी अब बंद किया जाने लगा है। खिड़की के बाहर अब दोनों कबूतर रात भर खामोश और उदास बैठे रहते हैं। मगर अब न सुलेमान है जो उनकी ज़ुबान को समझकर उनका दुख बांटे, न मेरी माँ है जो इनके दुखों में सारी रात नमाज़ों में काटे। इस तरह लेखक कहते हैं अब वे पुराने लोग नहीं रहे जो इनके दुख दर्द तकलीफ़ को समझ सकें। मेरी पत्नी को उन पर तरस नहीं आया और उन्होंने उठाकर वहाँ जाली लगा दी जहाँ से वे अंदर आते थे।
नदियां सींचे खेत को, तोता कुतरे आम, सूरज ठेकेदार सा सबको बांटे काम। लेखक कहते हैं नदियां सींचे खेत को, खेत तथा पेड़ पौधों को नदियां सींचती है अपने पानी से, और उस पर उगने वाले फल कौन खाता है? वो खुद नहीं खाती नदियां, तोता खाता है। तोते की किस्मत में है वो फल खाना। सूरज ठेकेदार सा, और सूरज सुबह सुबह उगाता है ठेकेदार बनकर और सबको काम बांट देता है कि चलो उठो अब सारे काम पर लग जाओ। आप कहाँ दूसरों के दुख में दुखी होने वाले। इस गद्य का संदेश यह है कि यह धरती जितनी आपकी है, जितनी मनुष्यों की है, उतनी ही अन्य जीवों की भी है। और वसुधैव कुटुंबकम की कल्पना को, भावना को साकार यहाँ पर लेखक करना चाहते हैं। तो वसुधैव कुटुंबकम अर्थात ये पूरी वसुधा अर्थात पूरी धरती, पूरी सृष्टि एक परिवार के रूप में है। इसमें पेड़ पौधे, नदी, जानवर इत्यादि सभी एक परिवार के सदस्य की तरह हैं। इसलिए हमें इन सब का संतुलन बनाकर चलना चाहिए। यही संदेश यह पाठ देता है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार।